सब्सक्राइब करें मेरे चानल को और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्योंकि उसी से आपको न्यू वीडियो के अपडेट मिलते रहेंगे हेलो फ्रेंट्स आज मैं करने वाली हूँ अपने बालों पे हेर ट्रिमिंग और क्योंकि मेरे बाल बहुत बड़े हो गए है तृमिंग के लिए मैंने अभी भी पाल धुए हैं और थोड़े से वह ड्राय हो गया है और सूखने के बाद और फ्रेश हेर पर जब आप त्रिम करते हैं तो अच्छे से होते हैं मैं अभी त्रिम करने वाली हूँ तो मैंने दो पार्ट्स एपने बालों को डिवाइड किय क owkiy कभी आपके बाल नीछे से काटने की और फिर भाल रह सनु परकित अजसकी हो कि तो सर्फ ऐड तो जेडिए उंभरो बालों को काटने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, मैं वाल थोड़े मोटे हैं और इसलिए मैं यहाप एक ट्रिमर यूज कर रही हूं, मैं आप सीजर से भी कैसे काटना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी तो मैं सिफ नीचे नीचे के थोड़े-फोड़े बाल ले रही हूं, एक-एक इंच और उसको काट ले रही हूं तो इससे क्या होता है, आपकी इस प्लिटेंड्स सारे हट जाते हैं और है की कॉलिटी वे वह बेटर होती है तो मैंने नीचे की एक एक लेयर एकदम सीरे सीते काटती है और उसके बाद अगर आप चाते हैं और काटना है बाल आप और बाल ले सकते हैं तो उसके लिए मैं क्या कर रही हूँ मैं पीछे कान के उपर के सारे बाल ले रही हूँ और क्योंकि नीचे की मेरे बाल तो कटी गए हैं लेकिन जो थोड़े ऊपर की लेयर रह जाती है वह बालों को उसमें स्प्लिटेंड्स रह जाते हैं तो वह मैं बाल ले रही हूं आप पहले सबसे कोंब कर लीजे कि कोई भी टैंगल्स ना हो अच्छे से कोंब करके इसके बाद आप एक रूपर बैंड लगा लीजे तो आपको दीख रहे होंगे नीचे नीचे कुछ बाल जो हैं एक्स्ट्रा निकल रहे हैं और ऐसे बाल में स्प्लिटेंड्स भी हो जाते यूपर हें को नीचो है.. बाल को ना है कि परेंगब के और बैद डोकौन से बाल की स्प्थाप इए बाले होते हैं आपके वी वी बाले सब्सक्राकर से बाला की आपकी बाले से बाल अमसे भी होता हैं में कर देता हूँ कि देफिता है तो सुखे, पर काट सब्सक्रादान। टी काट सकते हैं, तो जैसी या आपकी मरजी उस तरह से आप काट सकते हैं. बालों को दो-तीन बार लेवल करके आप थोड़े-थोड़े ट्रिम करते रहिए तो मेरे बाल ट्रिम हो गया है और थोड़े से छोटे हो गया है पहले से अच्छी अच्छी होती है दो-तीन मेने में बढ़ जाते हैं यह मेरे इस तरह के मेरे नैच्रल है और थोड़े से वेवी है तो तो बोलते हैं कि आपके स्ट्रेィयरें मेरे बालस बीज कज़ाइँन है Hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो. Thanks for watching and see you in my next video. Bye!